Very good morning to all of you. कैसे हो आप सब? शुभ प्रभात भाई। बता दो फटाफट, आवाज आ रही है आप लोगों को? <clears throat> जितनी जल्दी हो सके मुझे रिप्लाई कर दीजिए। हम अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं और आज बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक शुरू होने वाला है। बेसिकली यहीं से आप लोगों की ना अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की समझ शुरू होगी, ठीक है। मुझे एक सेकंड का समय दीजिए, एक सेकंड का, है ना। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, तब तक मैं अपना काम कर लेती हूँ, है ना। यहां से ही दोस्तों ध्यान रखना, आपकी, आपका ना बेस बनना शुरू होगा। हम कई बार इस टॉपिक को हल्के में ले लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का जो दिशा हुई 1945 के बाद से और जो लगभग 2022 तक चल रही है, उसमें काफी सारे फेसेस, फेजेस आते हैं और उन फेजेस में भारत की विदेश नीति कैसे बदली और क्यों बदलना जरूरी था राष्ट्रीय हितों के अनुकूल, उस पूरे इतिहास को एक बार समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है, ठीक है। बाकी मुझे एक बार ये बता दीजिए फटाफट, कल की क्लास से रिलेटेड किसी भी बच्चे का कोई डाउट है? कल की क्लास से रिलेटेड यदि किसी बच्चे का कोई डाउट है तो मुझसे पूछ लें, हम फिर आगे बढ़ते हैं आज की क्लास में। ठीक है, ठीक है, वेरी गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। कोई डाउट नहीं है या डाउट नहीं है तो यार क्लियर लिख के भेज दो, कम से कम इतना तो, इतना तो कर दो। अगर डाउट नहीं है तो फिर क्लियर लिख के भेज दो ताकि हम आगे बढ़े अपनी क्लास में। Thank you यार, अभी thank you यार, दिन बना देते हो, मतलब अच्छे अच्छे यार, किसी को भी अच्छा सुनना क्यों नहीं अच्छा लगेगा, मतलब सुबह सुबह दिन बना दिया। वैसे आज आप लोगों का दिन है, हैं, लेकिन इस दिन में भी आप एक घंटा निकाल के आए हो हमारे पास, तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। और ध्यान रखना, शाम में भी आपको समय निकालना पड़ेगा। याद रखिएगा, आज StudyIQ IAS Hindi की टीम अपना पहला फाउंडेशन बैच शुरू करने जा रही है। आज है 14 फरवरी, शाम 6 बजे से ये बैच शुरू होने जा रहा है। आपने यदि कोर्स परचेज नहीं किया है और आप करना चाहते हैं, ठीक है, आप एक सही मार्गदर्शन, सही दिशा में पढ़ना चाहते हैं, अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करना चाहते हैं और सही दिशा में हमारे साथ मेहनत करना चाहते हैं, तो शीघ्र आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दिया होगा, मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे भी उसका लिंक शेयर किया है, या आप StudyIQ की ऐप या StudyIQ की वेबसाइट पे जाके आप ये कोर्स परचेज कर सकते हैं, ठीक है। ये कोर्स परचेज करने के बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे, आंसर राइटिंग से लेके मेंटोरशिप सुविधा से लेके आपके हैंड आउट से लेके यानी हस्तलिखित नोट से लेके आपको पूरी चीजें प्रोवाइड कराई जाएंगी। समयबद्ध तरीके से ये बैच कंप्लीट होगा, लगभग 13 से 14 महीने का बैच होगा। तो यदि आप इस बैच से जुड़ना चाहते हैं तो फटाफट इसे ज्वाइन कर लीजिए। और परचेज, कोर्स परचेज करने से पहले आपको कोड यूज करना है L D live, L D L I V E. अगर आप एल डी लाइव कोड के साथ कोर्स को परचेज करते हैं तो ये कोर्स आपको मात्र अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा, ठीक है, और ध्यान रखिएगा। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्या बोल रहे हो Kumar Amit? Neck neck to neck वार्ता का मतलब होता है कि आमने सामने वार्ता करेंगे। बिल्कुल, अगर आप हमारे साथ बेहतर संबंध रख रहे हैं तो हम आपके साथ बेहतर संबंध रखेंगे। हम, आप कितनी भी बड़े अर्थव्यवस्था है, आप कितने भी बड़े देश हैं, लेकिन हम झुक के बात नहीं करेंगे, आमने सामने बात करेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। अब एक बार ध्यान रखिएगा कि पीडीएफ के लिए आपको दिक्कत होती है कि पीडीएफ कहां से लें, तो पीडीएफ के लिए आप LALITA DAHIYA academy Telegram channel है, इस टेलीग्राम से आप जुड़ सकते हैं। पीडीएफ आपको हमेशा मिल जाएगी हर क्लास की दो तीन घंटे बाद। इसके अलावा इंस्टाग्राम और Facebook page LALITA DAHIYA academy से भी आप जुड़ सकते हैं, ध्यान रखिएगा यहाँ पे आप लोगों को जो भी पीडीएफ वगैरह है वो टेलीग्राम पे मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय संबंध में हम कहां तक आ गए थे। विदेश नीति के जो आंतरिक निर्धारक तत्व हैं वो हमने पढ़ लिए थे। अब हम बाह्य निर्धारक तत्व में आए थे कि भाई आखिर कुछ ऐसे कारक होते हैं बाह्य यानी अंतरराष्ट्रीय राजनीति के कुछ ऐसे कारक होते हैं जो फॉरेन पॉलिसी को प्रभावित करते हैं और जिन्होंने फॉरेन पॉलिसी को, हमारी फॉरेन पॉलिसी को, हमारी विदेश नीति को प्रभावित किया है। जिसमें से पहला कारक हमने देखा था क्षेत्रीय वातावरण, है ना। ये चार कारक बताने हैं, क्षेत्रीय वातावरण हम पढ़ चुके हैं। अब हम बात करेंगे अंतरराष्ट्रीय वातावरण की। ध्यान से सुनना दोस्तों मेरी इस बात को। जब हम अंतरराष्ट्रीय वातावरण को देखेंगे ना तो हम 1945 से लेके 2022 तक क्या-क्या अंतरराष्ट्रीय वातावरण रहा, ये अपने आप में एक टॉपिक है। बात समझ में आई? ये अपने आप में टॉपिक है। आप टॉपिक पढ़ते हो उसको, विदेश नीति का विकास कैसे हुआ है, विदेश नीति का विकास उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके 2022 तक कैसे हुआ, फॉरेन पॉलिसी का, भारत की विदेश नीति का विकास, तो ये अपने आप में एक अलग टॉपिक है। तो इसलिए ये थोड़ा ना टाइम टेकिंग टॉपिक होगा, मैं पहले ही आगाह कर दूं। दूसरी बात ये जानना जरूरी है कि अगर हमको इंसिडेंट्स के बारे में ही नहीं पता लगेगा, हमारी विदेश नीति कैसे कैसे परिवर्तित होती गई समय काल परिस्थिति के अनुरूप, अंतरराष्ट्रीय घटनाएं हमारी फॉरेन पॉलिसी को कैसे परिवर्तित कराती गई, जब तक हमें इन मुद्दों की समझ नहीं होगी हमारी अंतरराष्ट्रीय संबंधों की समझ कम रह जाएगी। इसलिए हम बहुत डिटेल से इस मुद्दे पे चर्चा करेंगे कि अंतरराष्ट्रीय वातावरण जो होता है वो कैसे किसी राष्ट्र की फॉरेन पॉलिसी को प्रभावित करता है और भारत की फॉरेन पॉलिसी को कैसे प्रभावित किया है उसने, ठीक है। तो 1945 से 2022 तक हम कंप्लीट देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को ना एक ओवरऑल घटनाक्रम समझाऊंगी।
ओवरऑल कि भाई ये हो रहा था उस समय विश्व में, शीत युद्ध था, अभी मैं आ रही हूँ उस टॉपिक पे। उसके बाद फिर मैं आपको टुकड़ों में बता दूंगी कि भाई देखो 1945 से 1990 की ये स्थिति थी, 1990 से 95 की ये स्थिति थी, 95 से 2010 की ये स्थिति थी और इसमें भारत की Foreign Policy ऐसी थी, 2010 से 2022 की सिचुएशन ये है और इन स्थितियों में भारत की Foreign Policy ये है। हमारे पढ़ने का स्ट्रक्चर ये रहेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं क्षेत्रीय वातावरण, तो मैं कल करवा चुकी हूं। सबसे पहले अंतरराष्ट्रीय वातावरण ने विदेश नीति को कैसे प्रभावित किया या विदेश नीति को कैसे प्रभावित करता है, इसमें हमें इस तरीके से पढ़ना होगा। शीत युद्ध 1945 से 1990 और उत्तर शीत युद्ध 1990 से 2022 तक किस तरीके से भारत की विदेश नीति में परिवर्तन आया है या भारत की विदेश नीति प्रभावित कह सकते हैं, प्रभावित हुई स्थितियों से। ठीक है, समझते हैं क्या चल रहा था। यदि हम दोस्तों बात करें 1947 से लेके 1962 तक भारत की जो विदेश नीति दिखेगी आपको, वो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से कुछ आदर्शवादी तत्वों पे आधारित दिखेगी। और वो आदर्शवादी तत्व क्यों थे हमारी विदेश नीति में, उसके कोर को समझना भी जरूरी है। भाई भारत स्वतंत्र हुआ है 1947 में, मैंने कल भी बताया था देश के सामने बहुत सारी चुनौतियां हैं, आर्थिक संसाधन सीमित हैं, तो ऐसे में लोगों का पेट भरेंगे कि सेना खड़ी करेंगे। आपके पास, आप खुद से सोचिए ना, आप, आप अपने घर में आपके पास 100 रुपए हैं, उस 100 रुपए में आप बंदूक खरीदेंगे, हालांकि 100 रुपए में बंदूक आती ही नहीं है, लेकिन फिर भी बंदूक खरीदेंगे कि रोटी खरीदेंगे, है ना। यही स्थितियां हमारे देश के सामने थी। तो उस समय हमारी विदेश नीति आपको दिखेगी कि भाई हम शांत, हालांकि आज भी हम शांतिपूर्ण सहअस्तित्व की बात करते हैं, लेकिन आपको पंचशील का सिद्धांत दिखेगा, हम नैम की तरफ जा रहे हैं। ये सारी चीजें मैं बताऊंगी आपको, पंचशील क्या है, नैम क्या है, घबराना नहीं है। हम शांतिपूर्ण सहअस्तित्व की बात कर रहे हैं, हम जो हमारे पड़ोसी राष्ट्र थे उनके साथ मित्रता का हाथ बढ़ा रहे हैं ताकि हमें अनावश्यक सैनिक खर्च ना करना पड़े। ठीक है, तो सबसे पहला जो फेज आपको हमारा दिखेगा 1947 से लेके 1962। ये 1962 क्यों लिखा? क्योंकि चाइना ने 1962 में विश्वासघात करके हम पे हमला कर दिया। उसके बाद 1962 के बाद हमारी विदेश नीति बदलेगी कि नहीं बदलेगी? भाई आक्रमण हो गया, पंचशील के सिद्धांतों का उल्लंघन करते हुए चाइना ने विश्वासघात के तहत आक्रमण कर दिया भारत पे, भारत की हार हुई। तो ऐसे में भारत उसके बाद भी उन्हीं आदर्शों के आधार पर चलता रहेगा क्या? हाँ या ना? समझना है चीजों को। नहीं भाई, एक बार आक्रमण हो गया तो भारत अपने आप को तैयार करेगा, भारत अपनी सैनिक शक्ति को मजबूत करने का काम करेगा। यानी भारत की विदेश नीति में आपको यथार्थवादी तत्व उन्नीस सौ बासठ के बाद बिल्कुल प्रत्यक्ष तौर पे दिखने लग जाएंगे, है ना। इसी तरीके से विदेश नीति प्रवर्तित हो, होती रही है। अब जैसे देखो, सबसे पहले हम देखें इस दौरान अंतरराष्ट्रवादी, आदर्शवादी और गुट निरपेक्ष भारत, ये सारी व्यवस्थाएं आपको दिखेगी। अंतरराष्ट्रवाद भी दिखेगा कि भाई हम विश्व बंधुत्व की बात कर रहे हैं, हम वसुधैव कुटुंबकम की बात कर रहे हैं। आदर्शवादी तत्व दिखेंगे, हम पंचशील की बात कर रहे हैं, हम पंचशील समझौता करते हैं उन्नीस सौ चौवन में चाइना से। हम गुट निरपेक्ष भारत की बात करेंगे, उन्नीस सौ इकसठ में बकायदा नैम का गठन हो जाता है, है ना। तो ये सारी व्यवस्थाएं चल रही हैं। इसमें हमें देखना है कि भाई जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उन्नीस सौ सैंतालीस को ही, इसको याद रखना, एशियाई संबंध सम्मेलन, इसे एशियन रिलेशन कॉन्फ्रेंस बोलते हैं, इसे आयोजित किया गया। और नेहरू जी ने इस एशियाई जो कॉन्फ्रेंस हो रहा था इसके पीछे का भी आधार था। उन्नीस सौ पैंतालीस में जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ, सुनने का काम है, ध्यान से सुनते चलना। जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ उसके बाद बहुत सारे एशियाई जो उपनिवेश बने हुए थे वो स्वतंत्र होना शुरू हुए, अफ्रीकी राष्ट्र स्वतंत्र होना शुरू हुए। तो ऐसे में एक तो इनकी स्वतंत्रता का मुद्दा था और दूसरा मुद्दा क्या था, एक तरफ यूएसए आ गया, एक तरफ यूएसएसआर आ गया। यूएसए स्वतंत्र राज्यों को, स्वतंत्र राष्ट्रों को अपने पाले में शामिल करने का प्रयास कर रहा था और यूएसएसआर जो स्वतंत्र राष्ट्र थे उनको अपने पाले में शामिल करने का भरसक प्रयास कर रहे थे। इनके प्रयासों पे भी मैं चर्चा करूंगी। तो ऐसे में स्वतंत्र राष्ट्रों के लिए क्या जरूरी था कि भाई हम तो अभी अभी गुलामी से निकले हैं, हमें फिर गुलाम नहीं बनना है, हमें फिर किसी राष्ट्र के प्रभाव में नहीं आना है। इसी एशियन रिलेशन कॉन्फ्रेंस जो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ स्वतंत्र एशियाई देशों का, इसमें नेहरू जी ने कहा था कि हम एक युग का अंत कर रहे हैं, यानी हम उपनिवेशवादी जो एक चरण था उसका अंत कर रहे हैं और इतिहास की एक नई अवधि की दहलीज पर खड़े हैं। निष्क्रियता के लंबे अंतराल के बाद एशिया विश्व मामलों में अचानक महत्वपूर्ण हो गया है। उन्नीस सौ पैंतालीस के बाद वो एशिया जो कभी उपनिवेश हुआ करता था, अफ्रीका के देश जो उपनिवेश हुआ करते थे, वो अचानक से महत्वपूर्ण हो गए। क्यों महत्वपूर्ण हो गए? क्योंकि द्विध्रुवीय विश्व था। ध्यान रखना दोस्तों, कुछ टर्म्स आएंगी अंतरराष्ट्रीय राजनीति में। द्विध्रुवीय ये ध जो है ना, द्विध्रुवीय विश्व। द्विध्रुवीय विश्व का मतलब क्या है? यानी विश्व के दो ध्रुव थे, विश्व की पूरी शक्ति दो भागों में केंद्रित हम कह सकते हैं 1945 से लेके 1990 तक। किस किस में? एक तरफ है यूएसए, एक तरफ है यूएसएसआर। ये प्रयास कर रहे थे कि जितने नव स्वतंत्र देश हैं वो हमारे पाले में शामिल हो और हम अपनी शक्ति को मजबूत करें, हम सामने वाला जो हमारा क्या बोलेंगे प्रतिस्पर्धी है, हम उसको पछाड़ने का काम करें। तो ऐसे में एशिया फिर से महत्वपूर्ण हो गया था, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे भारत की विदेश नीति की तीन प्रमुख विशेषताएं थी कि भारत अपनी विदेश नीति को स्वतंत्र होते ही कैसी विदेश नीति घड़ेगा। अंतरराष्ट्रीय वातावरण देखिए उस समय कैसा था, पूरी तरीके से शीत युद्ध की हम शुरुआत देख सकते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, तो 45 के बाद तो पूरी तरीके से शीत युद्ध की शुरुआत हो चुकी थी। शीत युद्ध क्या है इस पे भी आऊंगी, है ना, एक एक टर्म ध्यान रखना, इसलिए कंसंट्रेट होके क्लास सुनो, ये काफी इंपॉर्टेंट सेगमेंट है हमारे टॉपिक का। हमारी विदेश नीति की तीन बेसिक विशेषताएं आपको दिखेंगी। एक तो भारत जितनी भी बहुपक्षीय संस्थाएं हैं जैसे यूएनओ है उसका पूरी तरीके से समर्थन करेगा और जितने भी यूएन के शांति अभियान थे उसमें अहम भूमिका निभाएगा। भारत पीस कीपिंग फोर्स के माध्यम से यूएन के जितने भी शांति अभियान अलग-अलग रा-, राष्ट्रों में चल रहे थे उनमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इसके साथ ही भारत इस दौर में, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस से हम उन्नीस सौ बासठ की बात कर रहे हैं, इकसठ में भारत क्या करता है, गुट निरपेक्ष आंदोलन के अहम प्रस्तावक के रूप में उभरा। गुट निरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत करता है भारत अलग-अलग राष्ट्रों के साथ मिलके। गुट निरपेक्ष आंदोलन का मतलब क्या है पहले अब ये समझ लो। दो गुट थे विश्व में, अमेरिका और यूएसएसआर। भारत और एशिया और अफ्रीका के जो नव स्वतंत्र देश थे, यदि अभी भी किसी गुट में शामिल होते तो कहीं ना कहीं उस राष्ट्र का प्रभाव होता आर्थिक नीतियों पे, सैनिक नीतियों पे, जो हमारी Foreign Policy होती है उस पे उनका प्रभाव होता। तो ऐसे में कहीं ना कहीं स्वतंत्रता और संप्रभुता से समझौता हो जाता। ऐसे में एशियाई देशों ने सोचा, या हम यहाँ पे भारत की बात कर रहे हैं, कि देखो सिंपल सी बात है, हम ना तो यूएसए के पाले में शामिल होंगे और ना ही यूएसएसआर के पाले में शामिल होंगे, हम गुट निरपेक्ष रहेंगे, हम इन गुटों से अलग होके काम करेंगे, अपने विकास का, विश्व शांति का, उपनिवेशवाद के खिलाफ काम करेंगे, साम्राज्यवाद का विरोध करेंगे, रंग भेद जो चल रहा है उसका विरोध करेंगे, या जितनी भी अशांतिपूर्ण घटनाएं चल रही हैं विश्व में उन सब का विरोध करेंगे, लेकिन निरपेक्ष रह के, हम किसी गुट में शामिल नहीं होंगे।
ठीक है, डिटेल से तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगी वर्तमान में प्रासंगिकता से, लेकिन लेकिन मोटा मोटा समझ लो, कई बच्चों को बिल्कुल नहीं पता होगा। तो ऐसे में गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत करता है भारत। हमारी Foreign Policy का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है ये, ध्यान रखिएगा। अगला, गुटनिरपेक्ष आंदोलन के नेता के रूप में जो भी उपनिवेशों को समाप्त कर राजनैतिक स्वतंत्रता की दिशा में अहम योगदान दिया। यानी जितनी भी मैंने विशेषताएं बताई ना, हमारी Foreign Policy की क्या विशेषताएं होंगी, भाई हम अभी अभी गुलामी से निकले हैं तो हम ये तो नहीं कहेंगे गुलाम बना दो पूरे विश्व को। हमारी Foreign Policy क्या होगी? गुटनिरपेक्ष, अंतरराष्ट्रीय संगठनों का समर्थन, अंतरराष्ट्रीय शांति का समर्थन, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व की बात, हम उपनिवेशवाद का विरोध करेंगे, हम साम्राज्यवाद का विरोध करेंगे, हम रंग भेद का विरोध करेंगे, हम अन्याय अत्याचार के प्रत्येक रूप का विरोध करेंगे। कुछ भी बात ऊपर से गई, स्वाभाविक थी Foreign Policy ऐसी होनी चाहिए, यस और नो बताइए फटाफट, थम्स अप दे दीजिए फटाफट। कई बच्चे ना शरारती होते हैं, मैम थम्स अप नहीं है लिमका है <laughs> तो वो वाला थम्स अप नहीं, मतलब अगर समझ में आया तो बटन दबा दो। अब देखते हैं इस चरण में हम देखें जो चीजें मैंने अभी बताई आपको, भारत किसकी बात करेगा? भारत निशस्त्रीकरण की बात करेगा। भारत के पास उस समय की स्थितियां ऐसी है, पैसा नहीं है, हम दुश्मनी मोल नहीं लेना चाहते, हम हिंसा नहीं करना चाहते, तो हम शस्त्र निशस्त्रीकरण की बात करेंगे। निशस्त्रीकरण का मतलब होता है कि शस्त्रों को कम करो, शस्त्रों को समाप्त करो, और शस्त्रों में हर प्रकार के शस्त्र आते हैं। परमाणु शस्त्र तो उस समय अमेरिका तो प्राप्त कर ही चुका था, है ना, और अन्य शस्त्रों को भी आप कम करो ताकि विश्व शांति स्थापित हो सके। तो निशस्त्रीकरण की बात करेगा भारत, और साथ में परमाणु, विशेष तौर पे जो परमाणु हथियार संबंधी निशस्त्रीकरण के मंच पे भी बेसिकली बात करता है, भाई परमाणु जो शस्त्र हैं उनके निशस्त्रीकरण की भी भारत बात करेगा। ठीक है जी, और क्या करेगा भारत? इसके साथ ही भारत इस परमाणु निशस्त्रीकरण का जो प्रयास किया, सबसे पहले एक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि, न्यूक्लियर टेस्ट बैन ट्रीटी के प्रारंभिक प्रस्तावों में से, प्रस्तावकों में से एक था, और यह कहा था कि भाई पूरी तरीके से पूरे विश्व में जो परमाणु हथियार हैं वो खत्म होने चाहिए, यानी पूरी तरीके से निशस्त्रीकरण की संकल्पना की बात करता है भारत। तो भारत की Foreign Policy का एक शिफ्ट था निशस्त्रीकरण। ठीक है जी, विदेशी संबंधों के प्रति भारत का दृष्टिकोण क्या होगा? जैसा कि मैंने आपको बताया, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व की बात करेगा, और चीन और भारत के बीच पंचशील संधि होती है, ध्यान रखिए उन्नीस सौ चौवन में।
भाई हम लड़ना नहीं चाहते थे ना बिना बात, हम पंचशील सिद्धांतों के माध्यम से आगे बढ़ना चाहते थे ताकि दूसरा राष्ट्र भी अपना विकास करे, हम भी अपना विकास करें, हिंसा ना हो, अन्याय ना हो, अत्याचार ना हो। मोटे तौर पे जो आदर्शवादी आदर्शवादी तत्व आप बोलते रहते हो ना, वो आदर्शवादी तत्व कहीं ना कहीं उस समय समय की जरूरत थी। आप अगर तत्कालीन प्रधानमंत्री की जगह होते आप क्या करते? मरने दो भूखे लोगों को, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हथियार इकट्ठे करो भाई, हैं भाले <laughs> भाले लेके आओ और परमाणु परीक्षण करो। करते कि पहले लोगों की भूख को शांत करते, है ना। तो उस समय की परिस्थितियां थी, हमें इस तरीके की जो विदेश नीति है उसको अपनाना पड़ा। और कहीं ना कहीं उस समय जो विदेश नीति अपनाई थी आज वो समय की जरूरत बन गई है। आज ना केवल भारत बल्कि जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं वो सब उन्हीं सिद्धांतों की बात करते हैं जो सिद्धांत हमारे उन्नीस सौ सैंतालीस में थे। बता दो, ठीक है भाई। Guddu Kumar, PDF daily basis पे मिलता है, आप कहाँ गायब रहते हो? पीडीएफ डेली बेसिस पे मिलता है, मैंने syllabus का भी पीडीएफ अपलोड कर दिया और पीडीएफ डेली देती हूं मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे। अब देख लो भाई, ये पंचशील के क्या सिद्धांत थे। ये सिद्धांत आपको हमेशा ध्यान रखने हैं, रटने नहीं हैं, हमेशा समझने हैं और हमेशा ध्यान रखने हैं टिप्स पे, क्योंकि जब भी, भी आप विश्व शांति की बात करोगे ना तो इन पंचशील के सिद्धांतों को आपको अपनी आंसर राइटिंग में ऐड करना ही पड़ेगा। तो पंचशील यानी पांच शील, कौन कौन सी पांच बातें थी भाई? पहली बात थी कि एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का पारस्परिक सम्मान करेंगे, यानी हम आपके क्षेत्र पे हमला नहीं करेंगे, आपके क्षेत्र पे कब्जा नहीं करोगे, आप भी मत करो, हम आपकी संप्रभुता का सम्मान करेंगे, आप भी हमारी संप्रभुता का सम्मान करो, ठीक है। यानी क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता का पारस्परिक सम्मान करेंगे। पहला सिद्धांत था पंचशील का, चाइना और भारत के बीच में हुआ उन्नीस सौ चौवन में। बड़ी बढ़िया बात थी, ये बड़ी उपलब्धि थी, है ना। लेकिन उसके बाद की घटनाएं हम जानेंगे, लेकिन पहला सिद्धांत ये था। दूसरी बात ये कहता है कि भाई पारस्परिक गैर आक्रामकता, यानी एक दूसरे पे हम आक्रमण या युद्ध नहीं करेंगे, यानी एक दूसरे के प्रति हम आक्रामक नहीं होंगे। ठीक है जी, बहुत बढ़िया बात। और क्या करेंगे? एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे, यानी अहस्तक्षेप करेंगे, हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे, दखल अंदाजी नहीं करेंगे एक दूसरे के आंतरिक मामलों में।
अगली बात थी कि पारस्परिक लाभ के लिए समानता और सहयोग, हम समानता और सहयोग करेंगे। यदि हमें भविष्य में कुछ लाभ प्राप्त करना है या फिर हमें कुछ विकास करना है तो हम मिल के काम करेंगे, हम सहयोग के आधार पे आगे बढ़ेंगे। और इसका अगला पॉइंट था शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, यानी सह अस्तित्व का मतलब क्या होता है, आप भी और हम भी साथ साथ विकास करें, साथ साथ हमारा अस्तित्व हो। और ये कैसे हो सकता है, तो शांतिपूर्ण तरीके से हो सकता है। पंचशील के ये पांच सिद्धांत होते हैं, हमेशा आपको अपने आंसर राइटिंग में इन सिद्धांतों को इंक्लूड करना होगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, यानी क्षेत्रीय अखंडता, प्रभुत्ता का सम्मान, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, इसके साथ ही हम समानता और सहयोग के माध्यम से आगे बढ़ेंगे और गैर आक्रामकता की नीति अपनाएंगे। तो भारत ने उन्नीस सौ चौवन में ये समझौता किया चाइना के साथ। अब यदि हम देखें विदेश नीति का अंतरराष्ट्रीय, उन्नीस सौ पचपन में ये घटनाएं शुरू होनी शुरू हो गई थी, जो मैंने आपको अभी बताया ना, जो गुट निरपेक्ष आंदोलन उन्नीस सौ इकसठ में बना। एक दिन तो बना ही नहीं कि अचानक से जो है फोन कॉल फोन कॉल किया सबको, भैया आ जाओ बैठ के गुट निरपेक्ष आंदोलन बनाते हैं। उसकी एक प्रोसेस शुरू हुई। पहले लोग बैठेंगे, अलग अलग देशों के प्रतिनिधि, वो समझेंगे, वो अपनी अपनी आवश्यकताओं के हिसाब से अपने अपने विचार देंगे, तब जाके गुटनिरपेक्ष आंदोलन बनेगा। तो इस गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो उन्नीस सौ इकसठ में बनता है, इसकी पृष्ठभूमि तैयार होने लगी थी उन्नीस सौ पचपन से ही। उन्नीस सौ पचपन में बांडुंग में एक एशिया अफ्रीका सम्मेलन होता है। ध्यान रखना, ये कुछ कुछ सम्मेलन आपको इंपॉर्टेंट है, आपको यदि जब आप विश्व इतिहास भी पढ़ोगे ना तब भी, भी ये सारी चीजें काम में आएंगी। उन्नीस सौ पचपन में एशिया अफ्रीका सम्मेलन बेसिकली होता है और इस सम्मेलन में जो एशिया और अफ्रीका के जितने भी अभी नव स्वतंत्र राष्ट्र होते हैं सब शामिल होते हैं। और कहीं ना कहीं इसी बांडुंग सम्मेलन से प्रक्रिया शुरू हो गई थी नैम की, जो फिर अंततः उन्नीस सौ इकसठ में स्पष्ट तौर पे गुट निरपेक्ष आंदोलन के तौर पे स्थापित हो जाएगा। ठीक है, इस सम्मेलन का उद्देश्य ही था, क्या उद्देश्य होगा कि जो भी उस समय वैश्विक समस्याएं हैं हम उनकी पहचान करेंगे, उन समस्याओं का आकलन करेंगे, अंतरराष्ट्रीय संबंधों में युक्तियुक्त नीतियों का अनुसरण करेंगे। इस एशिया अफ्रीका सम्मेलन में दो तरीके की चीजें थी कि भाई जितने भी वैश्विक समस्याएं हैं उनको देखना, उनको समझना, उनकी पहचान करना, उनका आकलन करना, उनके समाधान के विषय में सोचना, और साथ ही इसी बांडुंग सम्मेलन से हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो गुट निरपेक्ष आंदोलन है उसकी प्रोसेस शुरू हो गई थी।
यहां तक कोई दिक्कत आ रही है आप लोगों को? एक पूरा क्रम समझ में आ रहा है, भारत स्वतंत्र हुआ, भारत की विदेश नीति के सार क्या थे, है ना, निशस्त्रीकरण की बात भारत कर रहा था, उसके लिए भारत प्रयास कर रहा था, अलग अलग सम्मेलनों के माध्यम से भारत एकजुट कर रहा था नव स्वतंत्र राष्ट्रों को। 1955 में बांडुंग सम्मेलन के माध्यम से एशिया अफ्रीका कॉन्फ्रेंस में वैश्विक समस्याओं पे बात की गई, उनका आकलन किया गया, उनके समाधान के प्रयासों पे बात की गई, है ना। अब बांडुंग के इस सम्मेलन से 10 सिद्धांत निकले हैं। ये 10 प्रिंसिपल ना आप इस तरीके से मत याद करना कि बांडुंग में थे ये, आपको ये 10 प्रिंसिपल इसलिए याद होने चाहिए कि हमें ये पता लगे कि हाँ भाई 1947 से लेके लगभग 1962 तक हमारी Foreign Policy के कोर सिद्धांत क्या थे। आपसे कोई पूछ ले कि भाई ये बताओ 1947 से 1962 तक पहला चरण है हमारी Foreign Policy का, जिससे आदर्शवादी सामान्यतः कह दिया जाता है, इस चरण के बेसिक सिद्धांत क्या थे Foreign Policy के, तो उन सिद्धांतों के नजरिए से जब आप इन 10 पॉइंट को देखोगे तो आपको पूरी भारत की विदेश नीति का सार समझ में आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूं, यहां पे भी एक बार बता दूंगी, ठीक है। किसी का कमेंट आया था वो डिलीट हो गया। अब देख लो क्या होगे इसमें, बेसिकली 10 प्रिंसिपल क्या होंगे, सिंपल सी बात है, और ये मैं आपको बता ही चुकी हूं। इसी बांडुंग सम्मेलन में बेसिकली 1961 में जो नैम बनेगा, आगे गुट निरपेक्ष आंदोलन बनेगा, उसका मार्ग प्रशस्त हो गया था। सबसे पहले हम इसके इसके 10 सिद्धांत देख लेते हैं। इसके 10 सिद्धांत देखने से पहले वो आगे आ जाएंगे, एक बार ये ध्यान रखना है कि भाई जो गुट निरपेक्षता का जो विचार था वो विदेश नीति के प्रमुख तत्व, वो, वो गुट निरपेक्षता का विचार क्यों आया, क्योंकि कहीं ना कहीं हम रक्षा व्यय को सीमित करना चाहते थे, उसका आधार मैं बता चुकी हूं आपको, भारत की परिस्थितियां, अन्य आवश्यकताएं। तो हमारा पहला टारगेट क्या था, हम अपने रक्षा व्यय को सीमित करें, भाई पहला आधार तो यही होगा। इसी के साथ ऐसी नीति के पालन ने भारत की हार्ड पावर क्षमताओं, हार्ड पावर क्षमताओं पे अलग से बात करेंगे हम, ध्यान रखना ये कीवर्ड सारे क्लियर होंगे, लेकिन एक बार समझ लो, को कमजोर कर दिया, जिसका पता भारत को आगे चल के चलेगा। हार्ड पावर क्षमता का मतलब क्या है, हम सेना सेना को मजबूत करें, हम शस्त्रों की होड़ लगा दें, हम अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी को मजबूत कर दें, है ना, यही है हार्ड पावर क्षमता। और जब हमारी विदेश नीति इस बात पे आधारित थी कि भाई हमें तो अपने रक्षा व्यय को कम करना है, रक्षा व्यय को कम करना है, हम विदेशी राष्ट्रों से मैत्रीपूर्ण संबंध बना ही रहे हैं, हम विश्व के दो गुटों में शामिल हो ही नहीं रहे हैं कि भाई हमें युद्धों का अनावश्यक सामना करना पड़ेगा, तो इसलिए हम आराम से अपना आर्थिक विकास करके आगे बढ़ सकते हैं मित्रतापूर्ण तरीके से। लेकिन हार्ड पावर क्षमताएं भारत की कमजोर हो गई क्योंकि सेना पे ध्यान नहीं दिया, अस्त्र शस्त्रों पे ध्यान नहीं दिया, तकनीक पे ध्यान नहीं दिया।
सीमा सुरक्षा के जो मापदंड थे उन पे जितना ध्यान देना चाहिए था, क्योंकि दो बैठे हुए हैं ना बगल में, उतना ध्यान नहीं दिया गया, तो कहीं ना कहीं भारत की हार्ड पावर क्षमता कम होगी इस दौरान। इसी का हमें बेसिकली खामियाजा भुगतना पड़ता है। उन्नीस सौ बासठ में दलाई लामा को भारत शरण दे देता है और दलाई लामा को शरण देने के बाद चाइना से हमारी वार्ताएं विफल होती हैं और फाइनली युद्ध कर देता है चाइना उन्नीस सौ बासठ में। बड़े स्तर पे जो चीन था वो भारत पर आक्रमण करता है और भारतीय सेना आक्रमण का सामना करने के लिए तैयार थी क्या? वो भी कहां से आक्रमण करेगा? आप चाइना की जब आप देखोगे ज्योग्राफी, ये भारत है, चाइना है, चाइना यहां से आक्रमण करेगा, ये ये अब ये वाला जो एरिया है ये अपने आप में खतरनाक है भाई। ज्योग्राफिकल भौगोलिक दृष्टिकोण से देखें तो काफी डिफिकल्ट है, <coughs> बर्फबारी से लेके रास्ते नहीं थे उस समय, सैनिक पहुंचे तो कैसे पहुंचे, तो चाइना के जो सैनिक हैं बड़े स्तर पे आके भारत के बड़े भाग पे कब्जा कर लिए उन्नीस सौ बासठ में। और कहां गया, काफी पढ़ लिया वैसे हमने, ये गुटनिरपेक्षता के दस सिद्धांत अभी करवाती हूं मैं आप लोगों को, ध्यान रखना। तो आक्रमण कर दिया, भारत की सेना तैयार नहीं थी। पीपल्स लिबरेशन आर्मी, जिसे हम चाइना की आर्मी को बोलते हैं पीपल्स लिबरेशन आर्मी, ने भारतीय बलों को पर्याप्त क्षति पहुंचाई, बुरी तरीके से प्रभावित किया, क्योंकि भारतीय सैनिक तैयार ही नहीं थे ना। हम तो पंचशील समझौता करके बैठे थे भाई, पंचशील के पांच सिद्धांतों पे विश्वास कर रहे थे हम तो, हमें थोड़ी ना पता था कि चाइना अचानक से आक्रमण कर देगा इतने बड़े स्तर पे और इतने बड़े स्तर पे भारतीय सैनिकों को नुकसान पहुंचा देगा। भारतीय सैनिकों का मनोबल टूट गया। ध्यान रखिएगा, लगभग चौदह हजार वर्ग मील से अधिक का जो अक्साई चीन है ना, अक्साई चीन वाला एरिया है, जैसे मान लो कश, इसी में देख लो मैप में ही अक्साई चीन वाला एरिया है कौन सा, ये आप कश्मीर देख रहे हो, ये कश्मीर दिख रहा है, ये तो पीओके है तो हमारा ही भाग। अब यहां वाला जो पार्ट था ना, इधर वाला, ये अक्साई चीन है। इस अक्साई चीन के लगभग चौदह हजार वर्ग मीटर पर चाइना के जो सैनिक थे उनका कब्जा हो गया। ध्यान रखिएगा, अक्साई चीन को खाली नहीं किया जिस पर उन्होंने आरंभ में अपना अधिकार किया था, और आज भी ये अक्साई चीन भारत और चाइना के संबंधों में एक बड़ा विवाद का मुद्दा है। यानी इस अक्साई चीन को उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चाइना ने कब्जा लिया था, है तो भारत का हिस्सा, लेकिन आज भी जब हम भारत चाइना, जब मैं आप लोगों को अलग से पढ़ाऊंगी, तो आज भी अक्साई चीन दोनों राष्ट्रों के बीच बड़ा सीमा विवाद है।
यहां तक किसी भी बच्चे को कुछ समझ में, मतलब कुछ <laughs> मैं पूछ रही हूँ, यहां तक किसी भी बच्चे को कुछ समझ में आया? अब आप कहोगे नहीं मैम, आया, आ गया ना सारा समझ में। नहीं नहीं, इस तरीके के शब्द सृष्टि ध्यान रखना बच्चे, आईआर में नहीं यूज होते हैं कि इंडिया उस समय भोला भाला था। भोला भाला कुछ नहीं होता है, हमारी जरूरतें इस तरीके की थी कि हम सेना पे खर्च कर ही नहीं सकते थे, इसलिए हम प्रत्येक राष्ट्र के साथ अपने संबंधों को बेहतर करने के लिए भरसक प्रयास कर रहे थे ताकि हमें युद्ध या इस तरीके की चुनौतियों का सामना ना करना पड़े, है ना, ध्यान रखना। और उसका ये तो विश्वासघात करके चाइना ने हमला किया ना भाई, हम उन्नीस सौ चौवन में पंचशील कर रहे हैं बैठ के आमने सामने, और आप उन्नीस सौ बासठ में अचानक से हमला करके कब्जा लेते हो एरिया को, है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि उस समय की जरूरतें। लेकिन अब आप ये बताओ, जैसे युद्ध हुआ उन्नीस सौ बासठ में, भारत की सेना की हार हुई उस युद्ध में दुर्भाग्यवश, लेकिन मुझे ये बताइए उसके बाद भारत की विदेश नीति वही रहेगी क्या जो पहले थी, कि उस विदेश नीति में या फिर भारत की जो स्ट्रेटेजी है, भारत की जो रणनीति है उसमें परिवर्तन आएगा? बताओ फटाफट। सुरभि जैन, आपका क्वेश्चन देख लिया है बच्चे मैंने, अभी अभी मैं अभी अभी बताती हूँ, उपनिवेशवाद बताती हूँ, देख लिया है क्वेश्चन। स्ट्रेटेजी में परिवर्तन आएगा? बिल्कुल आएगा, वही आया। सबसे पहले मैं उपनिवेशवाद को डिस्कस कर देती हूँ। उपनिवेशवाद का मतलब होता है किसी एक तरीके से अमीर राष्ट्र या किसी एक राष्ट्र के द्वारा, किसी एक देश के द्वारा किसी अन्य देश पर प्रत्यक्ष आर्थिक और राजनीतिक तरीके से नियंत्रण करना, प्रत्यक्ष होता है, उसमें डायरेक्ट होता है। जैसे आप नव उपनिवेशवाद पढ़ते हो तो नव उपनिवेशवाद में एक देश दूसरे देश में अप्रत्यक्ष तौर पे इंटरफेयर करता है, आर्थिक तौर पे विशेषतः, राजनीतिक तौर पे तो बड़ी मुश्किल हो जाती है, लेकिन आर्थिक नीतियों के माध्यम से राजनीति पे भी कंट्रोल करने का प्रयास करता है। मैं बताऊंगी आपको, लेकिन उपनिवेशवाद को समझ लो पहले। उपनिवेशवाद का एक सरल एग्जाम्पल है कि जैसे इंग्लैंड था, इंग्लैंड ने भारत को उपनिवेश बनाया। उपनिवेश बनाने का मतलब क्या है कि इंग्लैंड ने भारत के ऊपर दो दो चीजें होती है, एक होता है उपनिवेशवाद, एक होता है साम्राज्यवाद। इन दोनों के बेस को भी समझो। एक को बोलते हैं इंपीरियलिज्म और एक को बोलते हैं कोनोलियल कोन, कॉलोनिज्म करके, ठीक है। तो जो साम्राज्यवाद होता है ना, उसमें बात होती है कि जब किसी एक देश का दूसरे देश पे प्रत्यक्ष राजनीतिक नियंत्रण हो जाए, और उपनिवेशवाद में जब एक देश दूसरे देश पे प्रत्यक्ष आर्थिक हितों को पूरा करे, उसके ऊपर नियंत्रण करके।
और दोनों को मिला दे उपनिवेशवाद में हम सामान्य बोल सकते हैं कि भाई इंग्लैंड ने भारत में प्रत्यक्ष तरीके से पैठ बनाई और भारत में राजनीतिक नियंत्रण स्थापित किया। राजनीतिक नियंत्रण किसका था? उन्नीस अठारह सौ अट्ठावन की जो सत्तावन के विद्रोह के बाद जो एक्ट आया उसमें महारानी के पास सारी पावर्स थी, है ना। तो महारानी के पास पूरा शासन था भारत का, यानी राजनीतिक तौर पे नियंत्रण किया भारत पे और आर्थिक तौर पे नियंत्रण किया। हमारी पूरी इकोनॉमिक पॉलिसी को किसने बनाया? अंग्रेजों ने बनाया। तो जब अंग्रेज उस इकोनॉमिक पॉलिसी को बनाएंगे तो भारत के कल्याण के लिए तो बनाएंगे नहीं, किसके कल्याण के लिए बनाएंगे? अपने कल्याण के लिए बनाएंगे। मोटे तौर पे हम ये कह सकते हैं कि उपनिवेशवाद का जो वास्तविक उद्देश्य होता है वो कहीं ना कहीं राजनीतिक नियंत्रण स्थापित करके आर्थिक हितों को पूरा करना होता है, भले ही उस देश के ऊपर इसका कितना भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता रहे। सुरभि, बात समझ में आई बच्चे? ठीक है, हाँ बिल्कुल सही बात है मेनका। हम ये बोल देते हैं ना उपनिवेशवाद या औपनिवेशिक काल, बात सही है। उपनिवेश मतलब भारत इंग्लैंड का उपनिवेश रहा है दो सौ, सवा दो सौ साल, और औपनिवेशिक मतलब औपनिवेशिक काल मतलब वो काल जब भारत इंग्लैंड का उपनिवेश था। समझ में आ गया? बता दो एक बार। मैं अभी ना एक और सरप्राइज लेके आने वाली हूं, टेंशन मत लो, मैं उसको रिवील नहीं करना चाहती थी, बस इतनी बात मैं बताना चाहूंगी कि जितनी भी आपकी डिफिकल्ट टर्मोलॉजीज होती है ना, शब्दावली होती है ना, जिसमें हमें बड़ा कंफ्यूजन होता है, अक्सर एक स्टूडेंट बड़ा कंफ्यूज होता है, उपनिवेशवाद क्या है, साम्राज्यवाद क्या है, नव उपनिवेशवाद क्या है, हार्ड पावर क्या है, सॉफ्ट पावर क्या है, संप्रभुता क्या है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध क्या है, उनके ऊपर एक सरप्राइज आने वाला है, लेकिन थोड़ा सब्र करो। यहां तक मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं क्या शिफ्ट आया भाई भारत की फॉरेन पॉलिसी में। चीन के साथ जब उन्नीस सौ बासठ का युद्ध खत्म हो गया तो पहले चरण का अंत हो गया भारत की विदेश नीति का। और ये चरण कौन सा था? आदर्शवाद। हम पंचशील की बात कर रहे थे, हम निशस्त्रीकरण की बात कर रहे थे, जितनी भी बातें मैंने बताई ये सारों का अंत हो गया। अब भारत क्या करेगा? अपनी विदेश नीति में नए, नया शिफ्ट लेके आएगा। और ये शिफ्ट क्या था? ये शिफ्ट था कि हम शस्त्रीकरण की बात करेंगे, हम सेना को मजबूत करने की बात करेंगे, हम ऐसी सेना को तैयार करेंगे जो दुर्गम क्षेत्रों में भी जाके सफल, सफलता प्राप्त कर सके, है ना। तो हम ऐसी सेना की बात करेंगे। तो उन्नीस सौ बासठ के बाद आपको इस तरीके की जो स्ट्रेटेजी है वो पूरी तरीके से दिखेगी भारत की Foreign Policy में। हम उसके बाद बेसिकली बड़े स्तर पे लगभग दस लाख सैनिकों की नियुक्ति की बात कर, की प्रक्रिया को शुरू कर देंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ये बड़ा शिफ्ट आपको देखने को मिलेगा। अब एक बार देख लेते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन का संक्षिप्त विवरण। इससे पहले मुझे एक समय दे दो आप। ये वो बांडुंग के जो दस सिद्धांत थे वो मुझे आपको करवाने हैं।
मैं कुछ ढूंढ रही हूँ, वो मुझे नहीं मिला, शायद वो दूसरी स्लाइड में छूट गया है। एक मैप था बड़े अच्छे तरीके से डिस्क्राइब करते हुए, कोई बात नहीं। अब हम देख लेते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत। गुट निरपेक्ष आंदोलन को नहीं पढ़ रहे हैं हम यहाँ पे, ध्यान रखना, वो हमारा एक अलग टॉपिक होगा, उसको हम अलग निपटाएंगे। यहाँ पे तो बस हम धीरे धीरे समझ रहे हैं कि आखिर चल क्या रहा था भाई, है ना। तो यहाँ पे अगर हम हर एक चीज को मैं यहाँ पे डिस्कस करने लगी, शीत युद्ध तो एक घंटे का है, गुट निरपेक्ष आंदोलन एक घंटे का, तो हम थोड़े से दिग्भ्रमित हो जाएंगे। तो इसलिए प्रयास है कि हम बेसिकली मोटा मोटा समझें, फिर जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं उनका अलग से टॉपिक बना के समझा दूंगी। थंबनेल ही होगा गुटनिरपेक्ष आंदोलन और आज उसकी प्रासंगिकता, उसमें पूरा आपको समझाऊंगी। लेकिन अभी आप खाली पृष्ठभूमि को समझिए। होप आप मेरे मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। यदि यदि यहाँ पे हम देखें हो क्या रहा था, 1955 में बांडुंग सम्मेलन हुआ, जैसा कि मैंने आपको बताया, उसमें अलग अलग दस सिद्धांत निर्मित किए गए और उन्हीं के आधार पे हम ये कह सकते हैं 1961 तक बेलग्रेड में प्रथम शिखर सम्मेलन आयोजित होता है नैम का, और नैम की स्थापना हो जाती है, यानी नैम की स्थापना हो गई 1961 में बेलग्रेड में, ठीक है। और इस नैम का आधार तैयार शुरू होने लगा था 1955 के बांडुंग सम्मेलन के बाद से। अब यदि हम देखें बांडुंग के जो सिद्धांत थे, जो 10 सिद्धांत थे, उन सिद्धांतों को गुट निरपेक्षता की नीति के मुख्य लक्ष्यों और उद्देश्यों के रूप में अपना लिया गया। यानी आपसे यदि ये पूछे कि भाई गुट निरपेक्ष आंदोलन के क्या-क्या सिद्धांत थे, तो यदि आपको बांडुंग के वो 10 सिद्धांत पता हैं, जो कि मैं बताऊं बताने वाली हूं आपको, वो सारे के सारे सिद्धांत गुट निरपेक्ष आंदोलन के अपने सिद्धांत होंगे, है ना, ध्यान रखिएगा। उन सिद्धांतों की जब पूर्ति की बात करें तो 1990 के दशक के प्रारंभ तक आंदोलन के सार तत्व के तौर पे जाना जाता रहा। बेसिकली 1990 में यूएसएसआर का विखंडन हो जाता है, तो ये बात उठती है कि भाई एक बात बताओ, हमने तो नैम का गठन किया था गुटों से निरपेक्ष रहने के लिए, अब जब गुट ही नहीं रहे तो गुट निरपेक्ष आंदोलन की क्या जरूरत है? मोटे तौर पे ये बात उठने लगी। लेकिन फिर जब इसका प्रत्युत्तर आया तो ये बोला गया कि देखो भाई, पहले विश्व के दो दादा थे तो खतरा कम था, ये कुछ करता तो ये बचा लेता, ये कुछ करता तो ये बचा लेता। अब तो विश्व का एक दादा रह गया। 1990 के बाद क्या हुआ, एक ध्रुवीय विश्व स्थापित हो गया, यानी अकेला अमेरिका का वर्चस्व स्थापित हो गया, हम ये कह सकते हैं। तो ऐसे में तो गुट निरपेक्ष आंदोलन की और ज्यादा जरूरत हो गई। एशियाई अफ्रीकी राष्ट्रों की स्वतंत्रता की बात कौन करेगा? जो भी साम्राज्य साम्राज्यवाद या उपनिवेशवाद के नए लक्षण हैं, यानी नव उपनिवेशवाद वगैरह है, उनसे संरक्षण कौन करेगा? तो ये सारी चीजें जब मैं आप लोगों को गुट निरपेक्ष आंदोलन और उसकी आज में क्या प्रासंगिकता है इस टॉपिक को कराऊंगी, तब आपके सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे। लेकिन उससे पहले आपको यह समझना जरूरी है मोटा मोटा कि क्या चल रहा था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब हम देखेंगे गुट निरपेक्ष राष्ट्रों के प्राथमिक उद्देश्य क्या थे, क्या उद्देश्य हो सकते हैं। सोचने की बात है, रटने की बात नहीं है। उस समय की परिस्थितियों के अनुरूप अनुरूप जो नए स्वतंत्र राष्ट्र थे, जो सैकड़ों वर्षों तक किसी ना किसी के गुलाम रहे हैं, ऐसे राष्ट्रों के क्या उद्देश्य होंगे? आइए देख लेते हैं उद्देश्यों को अपने दिमाग में, लेकिन सोचते रहिए। देखो, सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे? हम आत्मनिर्भरता की बात करेंगे, राष्ट्रीय स्वतंत्रता की बात करेंगे, राज्यों की संप्रभुता की बात करेंगे और क्षेत्रीय अखंडता की बात करेंगे। सिंपल सी बात है भाई, हम आत्मनिर्भर बनने की बात करेंगे, हम कहीं ना कहीं संप्रभुता की बात करेंगे कि भाई देखो हमारी संप्रभुता पे आंच नहीं आनी चाहिए, हमें मुश्किल से संप्रभुता मिली। संप्रभुता क्या है ये मैं समझा चुकी हूं आपको पहले लेक्चर में। दूसरी बात हम क्या करेंगे, हम क्षेत्रीय अखंडता की बात करेंगे। भाई हम क्षेत्रीय अखंडता की बात करेंगे कि भाई इस क्षेत्र के आधार पे हम मिल के अपना विकास करें, है ना, और कोई अन्य राष्ट्र हमारे मामलों में दखल अंदाजी ना करे। और साथ ही राष्ट्रीय स्वतंत्रता की बात करेंगे और जो भी अभी तक उपनिवेश बचे हुए थे, आपको पता है जैसे भारत तो उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हो गया, लेकिन कुछ अफ्रीकी देश थे जो अभी भी उपनिवेशवादी सरकारों के चुंगल में फंसे हुए थे, या फिर अन्य जो एशियाई छोटे मोटे देश रह गए थे, ऐसे राष्ट्रों की स्वतंत्रता का भी समर्थन करेंगे हम, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को। तो पहला उद्देश्य यही होगा। अगला हम क्या करेंगे भाई, रंग भेद की नीति का विरोध करेंगे। मोटे तौर पे पता है इसको समझने का क्या तरीका है, जितने भी नकारात्मक अवधारणाएं थी और जिन अवधारणाओं को हमने झेला था, हम उन सब का विरोध करेंगे। भाई रंग भेद का, हम साम्राज्यवाद का, हम शस्त्रीकरण का, है ना, या हम कहें कि हम राष्ट्रीय स्वतंत्रता का समर्थन करेंगे, हम संप्रभुता के संरक्षण का समर्थन करेंगे, हम क्षेत्रीय अखंडता का समर्थन करेंगे, है ना। तो यही सारे सिद्धांत होंगे। इसके साथ ही जो बहुपक्षीय सैन्य समझौते की अवमानना और महाशक्तियां गुट प्रभाव से बेसिकली स्वतंत्र रह के काम करना, यानी हम गुटों के चुंगल में नहीं आएंगे, ना तो हम इस गुट में शामिल होंगे अमेरिका वाले में, और ना ही हम यूएसएसआर वाले गुट में शामिल होंगे। इसे हम यूं भी कह सकते हैं कि ना तो हम पूंजीवादी गुट में शामिल होंगे और ना ही हम समाजवादी गुट में शामिल होंगे, हम स्वतंत्र रह के काम करेंगे। ये भी तो उद्देश्य, गुट निरपेक्ष असली उद्देश्य तो यही था, है ना, ध्यान रखिएगा।
अगला और क्या होगा, अपने सभी रूपों या अभिव्यक्तियों में जितने भी साम्राज्यवाद के तरीके हैं उन साम्राज्यवाद के विरुद्ध संघर्ष को हम प्रमोट करेंगे, साम्राज्यवाद का विरोध करेंगे हम। सिंपल सी बात है, वही किया गुटनिरपेक्ष आंदोलनों ने अपने लक्ष्य निर्धारित किए, ठीक है जी, साम्राज्यवाद का भी विरोध कर दिया। और किस किस चीज का विरोध करेंगे हम? उपनिवेशवाद या साम्राज्यवाद का विरोध करेंगे, नव उपनिवेशवाद का विरोध करेंगे। नव उपनिवेशवाद क्या? पहले तो आप डायरेक्ट शासन करके हम पे नियंत्रण कर रहे थे, अब आप डायरेक्ट शासन भले ही नहीं कर रहे हो, लेकिन अप्रत्यक्ष तौर पे, इनडायरेक्ट तौर पे हमारी इकोनॉमी पॉलिसी को, हमारी पॉलिटिकल जो पॉलिसीज हैं, हमारी जो सैनिक नीतियां हैं, उनको प्रभावित कर रहे हो, तो हम नव उपनिवेशवाद का भी विरोध करेंगे। और कहीं ना कहीं 1945 के बाद जो नाटो था, सीटो, सेंटो, ये जो नाम ले रही हूं ना, ये मैं बताऊंगी, ये सारी संधियां थी। जैसे आप देखोगे कि अमेरिका एक सैनिक संगठन बनाता है नाटो के तौर पे, और ये कहता है कि एक, जैसे मान लो नाटो में फॉर एग्जाम्पल मान लो 28 राष्ट्र शामिल हैं, तो ये लक्ष्य रखा गया कि यदि एक राष्ट्र पे हमला हुआ तो वो सब पे हमला माना जाएगा। सामूहिक सुरक्षा की अवधारणा बेसिकली नाटो जैसे संगठनों में रखी गई कि यदि एक राष्ट्र पे यूएसएसआर ने हमला किया तो वो हमला सब पे माना जाएगा और सब राष्ट्र मिलके फिर यूएसएसआर पे हमला करेंगे। तो शीत युद्ध में कैसे ये संधियां, संगठन अलग-अलग उसमें आ रहे थे अस्तित्व में। इसके साथ ही सीटो था, सेंट्रल एशिया के देशों से रिलेटेड ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। एक सिएटो था, S E A T O, South East Asian Treaty Organisation, जो दक्षिण पूर्व के देश थे उन देशों को अपने पाले में शामिल करने के लिए अमेरिका आर्थिक और सैनिक सहायता देता था उन राज्यों को कि आओ भाई आओ मुन्ना, जल्दी से हमारे पाले में शामिल हो जाओ, क्या चाहिए, धन चाहिए, ये लो पैसे, क्या चाहिए, सैनिक सहायता चाहिए, ये लो सैनिक सहायता, ठीक है आप शामिल हो जाओ। तो इस तरीके के संगठन बना रहा था यूएसए, जिसमें बेसिकली नाटो है, सीटो है, सेंटो है। अब यूएसएसआर चुप बैठेगा क्या? यूएसएसआर भी तो नहीं चुप बैठेगा, अपने आप में भाई प्रतिस्पर्धी है उस समय बड़ा यूएसए का। तो वो वार्सा पैक्ट जैसे समझौते लेके आएगा। वार्सा पैक्ट का मतलब क्या था कि जितने भी पूर्वी यूरोपियन कंट्रीज हैं या अन्य यूरो, अन्य जो कंट्रीज हैं, यदि वो यूएसएसआर के साथ शामिल होती हैं तो फिर यूएसएसआर उनको सैनिक और आर्थिक सहायता देगा। लेकिन भारत जैसे देशों ने सोचा कि हमें आर्थिक और सैनिक सहायता भीख में नहीं चाहिए, हमें मुश्किल से स्वतंत्रता मिली है, मुश्किल से संप्रभुता मिली है, हमें इस स्वतंत्रता का संरक्षण करना है, संप्रभुता का संरक्षण करना है और किसी भी देश के पाले में शामिल नहीं होना है, पहली बात। और जितने भी वैश्विक समस्याएं हैं उन समस्याओं पे भी अपना ध्यान केंद्रित करना है। एक बात ध्यान रखना, यहाँ पे हालांकि मैं गुट निरपेक्ष में भी पढ़ाऊंगी, लेकिन यहाँ पे थोड़ा थोड़ा समझते हुए चलो। ये कहा अंतरराष्ट्रीय विश्व में कि ये जो गुट निरपेक्ष आंदोलन है ना, ये तटस्थ है। क्या कहा? तटस्थ है, न्यूट्रल है। यानी गुट निरपेक्ष का मतलब है न्यूट्रल। अब आप कहोगे कि मैम ये क्या शब्द आ गया, गुट निरपेक्ष का मतलब है न्यूट्रल है, यानी इनको, इन गुट निरपेक्ष राष्ट्रों को किसी चीज से कोई लेना देना नहीं है। इस बात पे या इस आधार पे नेहरू जी ने यह कहा था कि ठीक है, हम किसी गुट में शामिल नहीं हैं, हमारी स्वतंत्र विदेश नीति होगी, हम संप्रभुता से अपने काम करेंगे, लेकिन विश्व में जहां कहीं भी अन्याय होगा हम उस अन्याय को चुपचाप नहीं देखेंगे, हम उस अन्याय का विरोध करेंगे। तो हम तटस्थ कैसे हुए? तटस्थ का मतलब होता है न्यूट्रल, तटस्थ का मतलब होता है एक, एक ऐसा व्यक्ति जिसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा हो। जैसे मान लो आप जा रहे हो रास्ते से और कोई जो है टक्कर मार गया, किसी गरीब व्यक्ति वहां पे घायल हो गया, तो आप कुछ ना करो, आप ना तो कार वाले को रोकोगे और ना उस घायल को उठाओगे, आप चुपचाप चलते रहोगे, आप पे कोई फर्क ही नहीं पड़ा, आपकी कान पे जू ही नहीं रहेंगी। तो नेहरू जी ने कहा था कि हमारे गुट निरपेक्ष होने का मतलब तटस्थ होना नहीं है कि हम अन्याय और अत्याचार को चुपचाप बर्दाश्त करते रहेंगे। साफ तौर पे कहा था कि हमारी गुट निरपेक्षता का मतलब है, जो हमारे उद्देश्य हैं वो तो एक अलग बात है, साथ ही जहां पे भी अन्याय होगा, जहां पे भी अत्याचार होंगे, हम पुरजोर आवाज उठाएंगे उस अन्याय के खिलाफ, उस अत्याचार के खिलाफ। बात समझ में आई? हाँ बिल्कुल सही बात है, विनोद यादव एकदम सही सजेशन दे रहे हैं। एक बार ना सारी चीजें अच्छे से समझ में आएंगी। एक बार ना एनसीईआरटी है ग्यारहवीं की, ग्यारहवीं और बारहवीं की एनसीईआरटी है, उसको पढ़ लो। विश्व इतिहास की एनसीईआरटी या अंतरराष्ट्रीय संबंधों के नाम से बहुत सरल भाषा में है। एक बार मोटा मोटा ना, कई बच्चे ऐसे होंगे जिनको ये भी नहीं पता गुट निरपेक्ष क्या था, शीत युद्ध क्या था। हालांकि डिटेल में तो मैं समझाऊंगी आपको, लेकिन कम से कम मोटा मोटा पता होना चाहिए। द्विध्रुवीय विश्व व्यवस्था कि भाई एक तरफ यूएसए है, एक तरफ यूएसएसआर, डिटेल में तो मैं पढ़ाने के लिए खड़ी हूं यहाँ पे, लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा, बेसिक बेसिक चीजें समझनी पड़ेंगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो हमारे उद्देश्य ये आपको यहां तक समझ में आया। अगला उद्देश्य था कि भाई हम जितने भी उपनिवेशवाद है, नव उपनिवेशवाद है, नस्लवाद है, विदेशी अधिग्रहण है, इन सब के विरुद्ध संघर्ष करेंगे। हम निशस्त्रीकरण को अपना प्रमुख उद्देश्य बनाएंगे। नैम का प्रत्येक राष्ट्र निशस्त्रीकरण को अपना प्रमुख उद्देश्य बनाता है। इसके साथ ही और क्या करेंगे, जितने भी पंचशील के पांचों सिद्धांत है ना, पंचशील के जो पांचों सिद्धांत हैं वो अपने आप में गुट निरपेक्ष आंदोलन के उद्देश्य भी हैं।
कि भाई हम आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे किसी भी राष्ट्र के, हम शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के सिद्धांत पे रह के काम करेंगे। साथ ही अंतरराष्ट्रीय संबंधों में बल के उपयोग या चेतावनी को अस्वीकार करना, शक्ति या बल को अस्वीकार करेंगे, हम युद्धों को अस्वीकार करेंगे, या कोई राष्ट्र एक दूसरे के ऊपर युद्ध या बल का सहारा लेके उसको अपने अधीन नहीं करेगा। ये सिद्धांत रखे गए किसके? गुटनिरपेक्ष आंदोलन के। और क्या कहा गया? जितने भी अंतरराष्ट्रीय संगठन हैं जो विश्व शांति की बात कर रहे हैं, हम उन अंतरराष्ट्रीय संगठनों के सशक्तिकरण का समर्थन करेंगे। भाई गुटनिरपेक्ष आंदोलन यूएनओ के सशक्तिकरण की बात करेगा कि यूएनओ को मिटाने की बात करेगा? सिंपल सी बात है, यूएनओ के सशक्तिकरण की बात करेगा, है ना। एक मिनट, ठीक है, यूएनओ के सशक्तिकरण की बात करेगा। यहां पे अगला सिद्धांत था कि भाई यूएनओ का सशक्तिकरण होना चाहिए और अंतरराष्ट्रीय संबंधों का लोकतंत्रीकरण होना चाहिए। और क्या करेगा? सामाजिक आर्थिक विकास और अंतरराष्ट्रीय आर्थिक प्रणाली का पुनर्गठन हो और समानता के आधार पे अंतरराष्ट्रीय सहयोग स्थापित हो। समानता के आधार पे अंतरराष्ट्रीय सहयोग स्थापित होने का मतलब क्या है? प्रत्येक राष्ट्र, चाहे वो छोटे से छोटा राष्ट्र है, चाहे वो बिल्कुल तंग हाल है, लेकिन अगर एक राष्ट्र स्वतंत्र है, संप्रभु है, तो समानता के आधार पर वार्ता होनी चाहिए। ये नहीं है कि आप अपनी नीतियों को किसी अन्य राष्ट्र के ऊपर थोपने का काम करोगे। तो मोटे तौर पे यदि मैं आपसे कहूं कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन के क्या सिद्धांत थे, तो कितने बच्चे टिप्स पे बता पाएंगे उन सिद्धांतों को? बता दो एक बार, थम्स अप दे दो इस, इसी बात पे। आ रही हूं आपके क्वेश्चन पे, पांच मिनट आपके क्वेश्चन लूंगी, टेंशन मत लो। आंसर बताने के क्रम में तो ऐसा सांप सूंघ जाता है, बाप रे बाप, थोड़ा एक्टिव रहा करो। अब जैसे अभी यार, मतलब मजाक मत करो यार, मैं ही मिली हूं क्या आज के दिन बेवकूफ बनाने के लिए? पता है क्या कह रहा है ये? कह रहा है मैम नेहरू का मतलब क्या था? भाई अब इतना भी मजाक मत करो भाई, मतलब थोड़ी सी तो गरिमा का ख्याल रख लो। मतलब पढ़ा रही हूँ सुबह सुबह उठ के, हैं, छोटी मोटी बात है, तो इतना तो कम से कम इतना मजाक नहीं चलता है। एनीवे, सब कुछ समझ में आया अच्छे से? अब जैसे कीर्ति, कीर्ति अच्छी स्टूडेंट है, कई बार ये बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन, ठीक है। लोकतंत्र क्या है? लोकतंत्र लोगों का, लोगों द्वारा लोगों के लिए शासन है, यानी एक ऐसी शासन प्रणाली जिसका चुनाव कौन करेगा? हम करेंगे, लोग करेंगे, यानी हम अपने प्रतिनिधियों को खुद चुनेंगे। हमारे प्रतिनिधि जो हमारे लिए, जैसे भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, क्यों है विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र? विश्व का तो चलो ठीक है भाई जनसंख्या है, लेकिन लोकतंत्र क्यों है? इसलिए क्योंकि हमारे जो भी प्रतिनिधि संसद में जाते हैं, अलग-अलग विधानसभाओं में जो जाते हैं हमारे प्रतिनिधि, उसको कौन चुनता है?
उसको हम चुन के भेजते हैं, हमारी मर्जी। हमने इस बार उनको भेजा, हमें उनके काम अच्छे नहीं लगे, पांच साल बाद हम उनको परिवर्तित भी कर सकते हैं, हम दूसरों को सत्ता सौंप सकते हैं। उसके बाद हमें उनका काम सही लगा तो हम उनको कंटिन्यू दस साल तक, पंद्रह साल तक रख सकते हैं। हमें उनका काम सही नहीं लगा, हम हम संतुष्ट नहीं हैं उनकी नीतियों से, या उन्होंने जन कल्याण के काम नहीं किए, तो हम उनको फिर से परिवर्तित कर सकते हैं। यानी सत्ता की अंतिम शक्ति किसके हाथ में है? जनता के हाथ में है। इसलिए कहा जाता है कि जो डेमोक्रेसी या लोकतंत्र है वो लोगों का शासन है, हमारा शासन है। किसके लिए शासन? लोगों के लिए शासन है, यानी हमारे लिए शासन है। और किसके द्वारा शासन? यानी लोगों के द्वारा शासन, यानी हमारे द्वारा शासन है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। कीर्ति, समझ में आया बच्चे? अब मुझे एक बार यहां से हम कल शुरू करेंगे, ये थोड़ा सा बहुत शानदार डिस्कशन होने वाला है। पहले मुझे ये बता दो, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके उन्नीस सौ बासठ तक की परिस्थितियां क्या थी, हमारी नीतियां क्या थी, बांडुंग सम्मेलन से लेके गुटनिरपेक्ष आंदोलन से लेके, गुटनिरपेक्ष आंदोलन के जो दस सिद्धांत हैं उनसे लेके, पंचशील सिद्धांत से लेके, हमारा जो पंचशील समझौता हुआ, चाइना के विश्वासघात से लेके, चाइना ने आक्रमण किया, चौदह हजार वर्ग मील पे कब्जा कर लिया जो आज भी विवादित बना हुआ है, यहां तक किसी भी बच्चे को किसी भी प्रकार की दिक्कत आई, इसमें मैंने आपको बहुत सारे आ, मुद्दे पढ़ाने का प्रयास किया, चाहे उन्नीस सौ पचपन का बांडुंग सम्मेलन है, उन्नीस सौ इकसठ का गुटनिरपेक्ष आंदोलन है, उन्नीस सौ चौवन का पंचशील समझौता है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन के सिद्धांत हैं। इन सारे मुद्दों पे कुछ भी डाउट है किसी भी बच्चे का तो मुझसे पूछ लो, पांच मिनट है आपके पास। Ma'am UPPCS Hindi medium के लिए भी कोई बैच है क्या? यूपीपीसीएस के लिए अलग से कोई बैच नहीं होता है दोस्तों, ध्यान रखना, आप लोग अक्सर ये भूल कर जाते हो। यूपीएससी और यूपीपीसीएस अब अलग अलग नहीं है। यूपीपीसीएस में कुछ चीजें एक्स्ट्रा होती हैं, जैसे थोड़ी बहुत यूपी की ज्योग्राफी हो गई, यूपी का इतिहास हो गया, एक हिंदी का पेपर एक्स्ट्रा है, otherwise same to same syllabus है। और यूपीपीसीएस में यदि आप सतही पढ़ के जाओगे तो सिलेक्शन नहीं होगा। वर्तमान में आप यूपीपीसीएस के क्वेश्चंस का पैटर्न देख सकते हैं। तो जो हमारा आज से बैच शुरू, पहले एक बार मुझे ये बता दो भाई, थम्स अप दे दो, बिल्कुल अच्छे से समझ में आया? सत्यम, आज समय नहीं है। गणतंत्र एक लाइन में बता दूं, गणतंत्र का मतलब होता है कि जहां का जो राष्ट्र प्रमुख होता है वो निर्वाचित होता है, उसे हम गणतंत्र बोलते हैं, या इसे कह सकते हैं कि जहां पे जनता के हाथ में शक्ति होती है, है ना। और इसी के उलट होता है राजतंत्र, जहां पे जो शासन का प्रधान होता है वो वंशानुगत होता है। जैसे आप इंग्लैंड को देखोगे, वहां का जो राजा या रानी होते हैं वो वंशानुगत है, उसका बेटा फिर उसका बेटा उसकी बेटी, और ऐसे पीढ़ी पीढ़ी चली आ रही है। लेकिन भारत के जो राष्ट्रपति हैं, राष्ट्र प्रमुख हैं, वो वंशानुगत नहीं होते, वो निर्वाचित होते हैं। गणतंत्र का एक आधार तो ये होता है, बाकी डिटेल में इसकी पीछे और भी थॉट्स होती हैं।
ठीक है भाई, thank you so much name, thank you so much. No ma'am, अब बुक में समझ आ रहा है, अब बुक में भी समझ में आएगा, ध्यान रखना। अब आप अगर एनसीईआरटी पढ़ोगे ना तो आपको ये सारी चीजें दिमाग में घूमेंगी। मेरे हिसाब से आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी भाई। आज 14 फरवरी है, आप लोगों का ज्यादा समय मैं वेस्ट नहीं करना चाहूंगी, लेकिन अभी अतुल सर की इकोनॉमी की क्लास आ रही है, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, आप जुड़ सकते हो इसी चैनल पे, जस्ट अभी शुरू होने वाली है 2 मिनट में। ध्यान रखिएगा 14 फरवरी से बैच आ रहा है शाम, मतलब आज से बैच शुरू हो रहा है शाम 6 बजे से। तो यदि आप लोगों को StudyIQ IAS Hindi की टीम में वो बात लगती है, वो क्षमता लगती है कि वो आपकी सफलता में आपके मददगार हो सकते हैं, आपको एक बेहतर मार्गदर्शन दे सकते हैं, तो निश्चित तौर पे आप इस कोर्स से जुड़े। हमारा पहला कोर्स है, ये पहला ऑनलाइन कोर्स है। अगर आप इस कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो StudyIQ की ऐप या StudyIQ की वेबसाइट पे जाएं। वहां नहीं जाना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां पे लिंक दिया होगा, ठीक है, वहां से आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। और कोर्स को जब आप परचेज करेंगे तो उससे पहले आपको कोड यूज करना है LDLIVE, यानी LD live. इस कोड के साथ यदि आप, अ, एडमिशन लेते हैं, कोर्स में जुड़ते हैं, तो आपको ये पूरा कोर्स मात्र 18,999 रुपए में मिल जाएगा। इसमें आप पीटी भी कवर करोगे, इसमें आप मेंस भी कवर करोगे, मेंस में आप एसए से लेके पीटी में सी सेट और, अ, करंट अफेयर्स सब कुछ इसमें इंक्लूड होगा। और अनुभवी शिक्षक, जो एक ऊर्जावान शिक्षक, जो मतलब अभी भरे हुए हैं ऊर्जा से और जिनके पास अपने अपने क्षेत्र का विशद अनुभव है, वो आप लोगों को गाइड करेंगे। 13 से 14 महीने में पूरा syllabus कंप्लीट हो जाएगा, तो आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। क्या बोल रहे हो बच्चे? अच्छा, क्या बोल रहे थे अभी? मैम मैं ये कहना चाहता था कि नेहरू जी नैम के लिए तटस्थ क्यों नहीं है? नैम के लिए तटस्थ, आपका क्वेश्चन कल मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना, अभी मुझे अभी समझ में नहीं आया आप क्या पूछना चाह रहे हो। ईएमआई का ऑप्शन इसमें नहीं है, ईएमआई का ऑप्शन आपके एटीएम में होता है, जो आपका कार्ड होता है ना उसमें ऑलरेडी अवेलेबल होता है, तो आप जुड़ सकते हो इस बैच से। बाकी आपको इस क्लास का जो पीडीएफ है ये LALITA DAHIYA academy Telegram channel पे मिल जाएगा। ध्यान रखना, आपको ना अभी ये आज पीडीएफ इसलिए नहीं दूंगी क्योंकि ये ना पूरी एक स्टोरी है। मैं आप लोगों को ये पीडीएफ कल या परसों दूंगी इकट्ठा। क्यों दूंगी? क्योंकि यहां तक मैंने आपको पढ़ाया, इसके बाद स्वावलंबन का दौर, उसके बाद परमाणु परीक्षण से लेके निरंतरता के साथ परिवर्तन और बहुत सारी चीजें होंगी। जब ये स्लाइड कंप्लीट हो जाएगी, एक नए युग का सूत्रपात, तब मैं आपको इकट्ठा पीडीएफ दूंगी ताकि आपको इकट्ठा पढ़ने में मजा आए। ठीक है, ध्यान रखिएगा।
तो होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। यदि आपको क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए। जाने से पहले जितना शेयर कर सकते हैं उतना शेयर कर दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा मोटिवेशन भी आपके जुड़ने से ही आता है। आप हैं तो हम हैं, है ना, डेमोक्रेसी है भाई, आपकी सर्वोच्चता है। और चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चौदह फरवरी है, यदि बैच से जुड़ना चाहते हैं तो कोर्स को परचेज कीजिए और एलडी लाइव का कोड का प्रयोग करके जुड़ जाइए अपनी सफलता को सुनिश्चित करने के लिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।